सर मेरा सेकंड क्वेश्चन रिगार्डिंग INFOSYS है।
हम्म।
INFOSYS में मुझे अभी और ऐड करना है, तो ये सही टाइम होगा या I should wait for some more time?
हम्म। और ऐड करना है, और अगर स्क्रीन पे जो क्वेरी आ रही है सही है तो ऑलरेडी आपके पास साढ़े पाँच सौ के भाव पे एक सौ बीस शेयर है ना देवकी मैम? देवकी मैम आपके पास ऑलरेडी शेयर हैं साढ़े पाँच सौ और ऐड करने का मन, ऐसा कह रहे हो आप?
यस सर, क्योंकि ऑलरेडी मैंने कुछ सेल किए थे ट्वेल्व हंड्रेड के रेट पे, तो अभी वापस मैं ऐड करना चाहती हूँ।
गजब पोर्टफोलियो बना रखा है देवकी मैम, आप मुस्कुराइए तो। कहाँ वो पिछला वाला स्टॉक कौन सा था, बीएमएल, ये INFOSYS साढ़े पाँच सौ पे खरीदा है, नौ सौ पच्चीस पर शेयर के गेन्स।
Yes.
इस तरह के करेक्शन के मोड में INFOSYS फिर भी बहुत नीट मुनाफा, बढ़िया एक्विजिशन कॉस्ट। देवकी मैम कितना समय हो गया INFOSYS खरीदे हुए?
Almost seven eight years.
और इस बीच मुनाफा बांधा, खूब डिविडेंड एंजॉय करे, सब कुछ हुआ है ना?
Yes yes, split हुआ उससे पहले।
गजब है भाई देवकी मैम। भाई राजेश सर क्या करना है INFOSYS पे? देवकी सवाल भूल गया मैं, आप पूछना चाहते हो और फर्दर ऐड करूं कि नहीं?
कर Yes yes.
राजेश सर जो है उसका तो भूल जाएं, और खरीदने का समय आ गया, INFOSYS कुछ करेक्ट हो गया है, साढ़े उन्नीस सौ वाला पौने पंद्रह सौ पे खड़ा हुआ है, ऐड कर लूं क्या और?
यस।
देखिए, जिस तरह से इनसे बातचीत करके लगा कि ये लंबी अवधि के निवेशक हैं और मुझे लगता है कि INFOSYS बिल्कुल लंबी अवधि के पोर्टफोलियो में ऐड किया जा सकता है।
हाँ।
जो है वो तो है ही, नया भी ऐड किया जा सकता है। कंपनी का कामकाज बहुत अच्छा है, क्लाउड वगैरह में बहुत अच्छा कामकाज कर रहे हैं। एट्रिशन लेवल जो पिछली तिमाही आए थे वो थोड़े से सुधर कर आए थे, जो सबसे बड़ी दिक्कत थी IT कंपनी उसके साथ। मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि प्रति वर्ष ये कंपनी बायबैक वगैरह लेकर के आ जाती है, जिससे भी रिटेलर को अच्छा, रिटेल होल्डर्स को बहुत अच्छा मुनाफा होता है।
यस। हम्म।
मुझे लगता है कि बिल्कुल ऐड कर सकती हैं ये। आज ही शायद इनके, आज या कल इनके, इनके नतीजे हैं, तो हो सकता है कि वहाँ कुछ वॉलेटिलिटी देखने को मिले, लेकिन बावजूद उसके मैं कहूँगा कि स्टॉक को बिल्कुल ऐड करना चाहिए, लंबी अवधि का नज़रिया रखना चाहिए और कैरी करिए।
नजरिया तो लंबी अवधि का है, बहुत सात साल से रखी हुई है, बढ़िया मुनाफा एंजॉय कर रहे हैं। हाँ, नंबर्स आप सही कह रहे हो, आज बाजार बंद होने के बाद INFOSYS के नंबर्स आने हैं। अंशु मैम जो।